कि इन्हीं को ज़िंदगी को, पवन जी का ज़िंदगी को फंसा के रखे हुए हैं, विदा नहीं कर रहे हैं। वाला मतलब चोर चोरी कर करके वही चिल्ला रहा है कि चोर हो, चोर हो, चोर हो। ये ब्लैकमेल लड़का को किया जा रहा है, लड़का को दोहन शोषण किया जा रहा है। खानदान को बचाइए, ये खानदान को लूट किया जा रहा है, किसी का बेटा को लूट किया जा रहा है।
नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं ek news24। देखिए, Pawan Singh jyoti singh का जो मामला है एक बार फिर से तूल पकड़ लिया है। तूल पकड़ने का कारण है कि Pawan Singh ने अपनी धर्मपत्नी jyoti singh को घर से धक्के मारकर बाहर निकाला और इसकी पुष्टि बबीता मिश्रा ने भी किया। उसके बाद jyoti singh का हालत जो है इस वक्त बेहद खराब है। jyoti singh हॉस्पिटल में है, लेकिन Pawan Singh अब तक मिलने के लिए नहीं पहुंचे हैं और न ही Pawan Singh के घर से कोई पहुंचे हैं। ऐसे में बड़ा सवाल उठ रहा है कि क्या Pawan Singh jyoti singh के कंधे पर बंदूक रखकर सांसद बनना चाहते थे और सांसद नहीं बन पाए तो उन्हें फिर से छोड़ दिए। तो हम तमाम मुद्दों पर बात करेंगे और इस वक्त हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं म्यूजिक डायरेक्टर संतोष सर, और ये नए लोगों को मौका बहुत अच्छे तरीके से देते हैं सिंगिंग के लाइन में। सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद आपको, और सभी लोग खुश रहें, आगे बढ़ें, फूले फले।
आ, सर, बड़ा सवाल रहेगा कि जिस तरीके से jyoti singh आ, और Pawan Singh का जो रिश्ता जुड़ा था वो रिश्ता अब टूट गया है, इसमें कितनी सच्चाई?
कौन कहते हैं कि टूट गया है?
बबीता मिश्रा जी कह रहे हैं।
बबीता मिश्रा जी जो कह रहे हैं वो क्या कह रही नहीं कह रही हैं, इसका खुलासा क्या लड़की पक्ष से कोई किया है? ज्योति जी किए हैं, पवन जी कुछ बोले हैं?
पवन जी तो चुप्पी साध के रखे हैं, लेकिन ज्योति जी का जो स्टेटस लग रहा है वो बहुत कुछ अपने आप में बयां कर रहा है। स्टेटस के माध्यम से तो सब कुछ बता ही रहे हैं।
देखिए, वो जो लगा रही हैं ना, हमको लगता है कि वो हो सकता है उनका भावना हुआ होगा, वो लगा दी हैं, ऐसी और कोई बात नहीं है। हाँ, ये है कि इसमें थोड़ा सा इसीलिए ना हम कह रहे हैं बार बार उनको कि गौना कर दीजिए, ज्योति जी को, लड़की को गौना कर दीजिए, उनको आड़ा रहना चाहिए। जब मेल जोल हो ही गया, मैं हमको लगता है कि सौ डेढ़ सौ इंटरव्यू सब मीडिया बंधु लोग आ जाते हैं, हम तो काम करते रहते हैं, तो आ जाते हैं तो बैठ दे देते हैं। तो हमने क्या कहा, यही कहा था ना कि ज्योति जी को कि थोड़ा सा, अरे लड़का वाले हैं भाई, वो माँ को ज़्यादा मानते हैं, सबसे पहले माँ को पूजते हैं तब भगवान को पूजते हैं। तो जो लड़का माँ पिता को, माँ को ज़्यादा पूजता हो तो समझ जाइए माँ से नहीं अलग हो सकता है। मैटर ये है, आप ज्योति जी को रख कर करके डिटेंशन कर रहे हैं, डिटेंशन कर रहे हैं कि पवन जी मेरे अनुसार से अब चलने लगेंगे, डिटेंशन करो, बेटी को रख करके डिटेंशन करो, मेल जोल तो हो ही गया। तो मेल जोल तो हम करा ही दिए थे, मेल जोल हम बहुत सारा मीडिया को बोले। जब ज्योति जी मेरा सारा इंटरव्यू देखती हैं, जब उनको लगा कि हाँ पटना वाले डायरेक्टर जो अच्छे, बहुत अच्छा बात बोल रहे हैं, सही बात बोल रहे हैं, तो अमल की, अमल की तब देशवा न्यूज़ को बोला करके रो रो को बोली हैं, रो रो के बोलना कि कंप्रोमाइज़ का मूड बना लेना। पहले तो कंप्रोमाइज़ का मूड ही नहीं बना रही थी कि हम क्या बात करेंगे, क्या बात करेंगे, पवन जी से उनका कान ही कच्चा है, हम नहीं बात करेंगे, नहीं बात करेंगे। हम सारा इंटरव्यू जब दिए तब जा कर के वो समझी हैं, तब देशवा न्यूज़ को बुला करके रोई हैं। और तब वो जब रोई हैं तो पवन जी तो इंटरव्यू देखे, देखे तो उनको अपना लिए। तो अभी तो ज्वाइंट ही है ना, अभी तो सब बात है नहीं। तो आप एक गौना कर दीजिए लड़की को, चली जाएगी आड़ा रहेगी, आपका भी नाम होगा कि ज्योति जी ससुराल बस रही है। जब
मतलब कौन गौना कौन करे, बबीता मिश्रा करे या उनके फैमिली मेंबर करे?
अरे भाई बबीता मिश्रा कौन होता है गौना करने वाली?
वो तो कहती है कि मैं बड़ी बहन हूँ उनकी।
अरे भाई गौना करेंगे उनके पिताजी ना, उनकी माँ न गौना करेगी जो ज्योति जी का माता पिता हैं।
हम्म। लेकिन ज्योति जी का तो इस वक्त सारा जिम्मेदारी बबीता मिश्रा के कंधे पर है, वो कह रहे कि हम उठा के रखे हैं।
अरे भाई पहले वो सिंगर थी, ठीक ना, सिंगर में ठीक ठाक नहीं चली तो लाइट कैमरा एक्शन लेके बैठ गई, पत्रकार बन गई।
लेकिन वो तो मिसिस इंडिया भी रह चुकी है।
अरे भाई क्यों आप उसके बारे में हमसे बुलवा रहे हैं? हम, हम देखिए काम काज करते रहते हैं, हम किन्हीं के घर में इंटरफेयर नहीं करते हैं। ये मज़ा लूटने वाला हम, आप मेरा इंटरव्यू कोई देखे कि हम चुस्की लेकर के इंटरव्यू देते हैं, नहीं, हमको मज़ा लेने नहीं आता है, हमको दर्द होता है किन्हीं का घर में किन्हीं का ऐसे होता है। तो, तो स्टेटर लगाई है, ठीक है, स्टेटर से उनको लगा होगा, स्टेटर लगा दी होंगी। तो यही तो होता है कि जब लड़का लड़की मेल जोल हो गया जी, तो आप उनको गौना कर दीजिए, चले जाएंगे अपना घर में। बूढ़ पुरान कह दिया था कि बेटी बसे ससुराल, धोती उड़े आकाश। जिस बेटी को, जिस बेटी ससुराल बस जाएगी उसका माता पिता का आंचल धोती आसमान में उड़ता है। आप विदा कर दीजिए। लेकिन आप अभी भी वही कर रहे हैं कि बेटी को रोक के रखो, मेल जोल तो हो ही गया है, रोक के रखो, डिटेंशन करो तो पवन जी मान जाएंगे, पवन जी मान जाएंगे मेरे अनुसार से चलने का। अरे भाई कोई कीमत पर वो लड़का नहीं चलेगा आपके अनुसार से, सास ससुर के अनुसार से। वो लड़का एकदम अपनी माँ के अनुसार से चलता है, अपने खानदान के अनुसार से चलता है। यो सब दिमाग बुद्धि मत लगाइए। अभी भी गौना कर दीजिए, भेज दीजिए ज्योति जी को, एकदम that's all, कोई कुछ नहीं है। या बीमारी क्या है, डॉक्टर ने पकड़ेगा जी बीमारी।
बीमारी है यहाँ, क्या चीज़ का इलाज हो रहा है, क्या चीज़ का?
मतलब ज्योति जी के जो मा, माता पिता हैं वो कह रहे हैं कि ज्योति जी के जो हस्बैंड है pawan singh, वो उनके अनुसार चले, माता मतलब वो अपनी माँ को छोड़ दे।
अरे सभ्य तो यही बीमारियाँ है। बेटिया जब सदिया करता है तो जैसे शुरुआती में बेटी हो जाता है ना, तो कहता नहीं बेटी का हो गया, बेटी का हो गया, बेटी का हो गया, बेटी हो गया, सत्तू पी के सो जाता है। और जब बेटा होता है तो लड्डू बांटता है, पनतावा बांटता है, रसगुल्ला क्यों बांटता है? इसलिए बांटता है। और जब बेटी हो जाता है तब कहता है बेटी हो गया, अच्छा हटाओ, सत्तू पी के सो जाओ। अब करेंगे क्या, बेटी हो गया, बड़ा बड़ा कैसो अथी पढ़ा लिखा करके अपना चौका अंगना बहारेगी, घर दुआर देखेगी। और इसको जब बड़ा होगी तो ऐसा पैसा वाला घर में शादी करेंगे कि एकदम लड़का को भी खेपना है, लड़का को भी अपने चंगुल में मुट्ठी से नचाना है, और लड़की तो हमार है ही है। और ऐसा माल लगाओ माल पाओ, झोली भर के घर ले जाओ। अरे भाई, जब आपकी बच्ची कोई गरीब लड़का से प्यार कर बैठता है जी, तो आप रूम में क्यों बंद कर देते हैं अपनी बेटी को? खाना नसीब क्यों नहीं होने देते हैं? बच्ची प्यार कर लिया कोई गरीब लड़का से, बच्ची सोच रही, लड़की सोच रही है कि यही लड़का हमको खुश रखेगा, तो उनको कर दीजिए। अच्छा बात है, आपको पाँच छः लाख रुपया बच जाएगा, नहीं लगेगा शादी ब्याह में खर्चा। तो उसको रूम में क्यों बंद कर देते हैं, शादी होने क्यों नहीं देते हैं? ये चाहत क्यों रखते हैं कि तुमको बड़ा पैसा वाला घर में देंगे? अरे भाई, वही लड़का खुश रखेगा बच्ची को, इसलिए कि बड़ा घर में देंगे बच्ची को, बेटी को शादी करेंगे कि माल लगाओ माल पाओ, झोली भर के घर ले जाओ, और दामाद को भी हंडिल में नचाएंगे। अरे वो दामाद वो किन्हीं का बेटा नहीं है पहले जी, तब आपका दामाद है। तो बीमारी ये है, बीमारी वो सब नहीं है। पवन जी कभी नहीं, देखिए वो खानदान के लिए मरे हैं और मरते रहेंगे। काश पवन जी का पिता जिंदा होते, आज पवन जी का पिता जिंदा होते ना तो कभी नहीं सब गलत तोहमत कोई लगाता। और उल्टे चल जाता है मतलब कि कोर्ट कचहरी करने के लिए, मजा लगे कोर्ट कचहरी चल जाएंगे करने के लिए। आप आप ही अथी में हैं, उनको फंसा लिया गया पवन जी को। वो लड़का बार बार हिंट देता दे रहा है कि हम माँ माँ से जुदा नहीं होंगे, माँ से जुदा नहीं होंगे। आप बात समझ लेना चाहिए। लड़की को, बच्ची को, बेटी को विदा कर दीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगर नहीं विदा किए, वही तमन्ना पाले हैं, तो हमने कह सकते हैं भाई कि तीसरा शादी या चौथा शादी, कोई कोई किसी का किन्हीं का बेटा न है जी।
तो बबीता मिश्रा, कोई मिश्रा इसमें नहीं जान के कूदना चाहिए। एक और घटना था, आपको मालूम होगा कि एक बच्ची की लड़की का घर में कोई लड़का घुस गया था जो कि मार पिटा के उसका हत्या कर दिया, हत्या हो गया। हाँ, उसमें भी बबीता मिश्रा कूद गई, सबके मैटर में कूद जाती है। क्यों भाई? आप जानते हैं असली बीमारी, एक तरफा जो डिसीजन आप ले रहे हैं, ज्योति जी, ज्योति जी, ज्योति जी, आप लड़का का दर्द जानते हैं? लड़का कोई नहीं रोता है, नहीं रोता है। लड़की तो रो लेती है, रो के बोल देती है कि लड़का नहीं रोता है, भीतरे भीतरे पूरा टू, टू, टूटा हुआ लड़का रहता है, रोता है।
मतलब आपके अनुसार Pawan Singh पूरी तरीके से टूट चुके हैं।
अरे भाई टूट, हम काहे दिखाएंगे कि हम टूट चुके हैं? कोई अगर जैसे हमको तोड़ रहा है, मेरे खेत खरियान को लूटना चाह रहा है, मेरे ही जैसे मैं अपने आंगन में पौधा लगाया और पौधा को कोई बच्चा पौधा रहेगा तब उसको, हालांकि बच्चा को भी अपना बेटा को बेटी को नहीं देगा किसी के यहाँ, एगो फटीचर गरीब भी रहेगा ना, वो अपने संतान को नहीं देगा किसी के पास। लेकिन ये तो बड़ा गाछ हो गया, जड़ से बड़ा गाछ हो गया, मालदा आम फर रहा है। अब उसको उखाड़ के सोचिएगा कि हम अपना अंगना में लगा लेंगे, बड़ा गाछ लगेगा अंगना में, किसी का दूसर के घर में नहीं लगेगा, नहीं लगेगा। इसलिए वो गाछ है पवन जी के माँ का आंगन का, पवन जी का। पवन जी तीन भाई हैं, बड़े भाई भी हैं, पवन जी भी हैं, एक मंझले भाई भी जो पतले दुबले हैं, एक बहन भी है। ये सब छोटे परिवार हैं। ये क्यों आपके बच्ची को सताएगा जी या थी करेगा? वंश तो आप ही के ने बेटी से होगा, वंश बढ़ेगा आप ही के बेटी से। आप कह रहे हैं आपका वंश नहीं बढ़ने देंगे, मेरे अनुसार से क्यों नहीं चलते हो? शुरू से उनका यही कहना है कि मेरे अनुसार से नहीं चलोगे, नहीं चलोगे, नहीं चलोगे। अरे भाई आपके अनुसार से कैसे चलेगा वो लड़का? वो लड़का अपने माँ के अनुसार से चलेगा, अपने पिता के अनुसार से चलेगा जो उसको जन्म दिया है। और आपको मानेगा? जब ससुराल जाएगा तो पैर छू के प्रणाम करेगा, ससुर को, सास जी को, ससुर जी को करेंगे। लेकिन ये कौन मतलब हुआ कि सब दिन मतलब कि मेरे अनुसार से आप नाचिए चलिए? ये बीमारी है।
अच्छा, ज्योति जी इस वक्त हॉस्पिटल में है, तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसका जानकारी बबीता मिश्रा दे रही है, लेकिन Pawan Singh फिर जा क्यों नहीं रहे? जब इतना प्यार करते हैं jyoti singh से तो जाना चाहिए ना, उनकी धर्मपत्नी है।
ज्योति जी पहले फैशन डिजाइनर थी। जब रिश्ता जब जोड़े थे पवन जी से तो सबको सोच समझ के जोड़े थे। लड़की से पूछा गया था, उनके पिताजी पूछे, पिताजी पूछे कि की बेटी ऐसा लड़का है तो हाँ, तो उनको भी वो हाँ भर दी, हाँ भर दी। चूँकि वो इसलिए इसलिए हाँ भरी कि हम फैशन डिजाइनर हैं ही, लड़का अगर दूसरा भी तीसरा भी शादी जो भी कोई कहता है दस गो शादी है, ठीक है दस गो है बीस गो, आप क्यों किए पवन जी को क्यों पसंद किए सो बताइए। इसलिए पसंद किए कि लड़की इसलिए पसंद की कि चलो हम फैशन डिजाइनर हैं ही, हम हीरोइन भी बनेंगे, अब पवन जी चाहते हैं कि मेरी पत्नी लक्ष्मी बन के रहे। देखिए कोई कोई जो है ना लक्ष्मी बन कर के रहना चाहती है, कोई कोई पति अपना चाहता है कि अपनी पत्नी को लक्ष्मी बना के रखें, वो नहीं चाहता कि मेरी पत्नी का कोई हाथ पकड़े। और सास ससुर भी चाहता कि मेरी बहू का कोई हाथ नहीं पकड़े। मेरी बहू अगर जॉब करने जाएगी या दुकान खोलेगी और वो लड़का चाहता है मेरी पत्नी दुकान पर बैठेगी, तो कोई भी जाहिर सी बात है कि कोई दूसरा आदमी कस्टमर हाथ पकड़ेगा, पैसा लेन देन हाथ पकड़ेगा, छुएगा, बोलेगा, चलेगा। तो ये लोग खानदानी, जो जो खानदानी आदमी है ना, वो नहीं चाहता है कि मेरी पत्नी, मेरी बहू चाहे हीरोइन बने, चाहे दुकान पर बैठे। दुकान पर बैठना मर्दाना का काम है जी, मर्दाना का काम दूसरा है। आपका काम है घर संभालना, लक्ष्मी बन के रहना। शॉपिंग कीजिए, मार्केटिंग जाइए। जो जो स्त्री महिला शॉपिंग कर रही है, घर चला रही है, वो महिला नहीं है, वो लक्ष्मी नहीं है, वो भी लक्ष्मी है। गाड़ी चला रही है, शॉपिंग करके लाती है, घर देखती है। तो उनका यही सिद्धांत है कि मेरी पत्नी और नहीं तो वही दिन जो दिन तय तमन्ना लड़का लड़की में होवे न, तो करार कर ले कि देखिए भाई लिखा ले, हम तो कहते लिखा लीजिए कि इन्हीं को ज़िंदगी को, पवन जी का ज़िंदगी को फंसा के रखे हुए हैं, विदा नहीं कर रहे हैं और उल्टे पवन जी पर तोहमत लगा रहे हैं, पवन जी पर तोहमत लगा रहे हैं। ठीक से रहो, पवन जी पर तोहमत लगा रहे हैं। ये
पवन जी पर वो jyoti singh तोहमत लगा रही है, उनके परिवार और बबीता मिश्रा सब मिलकर क्या गेम खेल रहे हैं आपके कहे अनुसार?
देखिए हम काम करते रहते हैं, हम नहीं इस इस सब में रहते हैं, लेकिन कोई पत्रकार बंधु आ जाते हैं, कोई भी ऐसे हमको सच्चाई से नाता रहा है। हमको झूठ मूठ जो एलिगेशन लगाने वाला, मतलब चोर चोरी कर करके वही चिल्ला रहा है कि चोर हो, चोर हो, चोर हो, इसका हम खिलाफ हैं। तो मामला साफ है, बीमारी साफ है कि लड़का को लूट हो रहा है, लड़का को लूटा जा रहा है। जिस दिन शादी करते हैं जी लड़की वाले, उस दिन क्यों जाके बढ़िया से बात करते हैं लड़की के माता पिता से कि भाई साहब मेरी बेटी है, बच्ची है, भाई साहब आपके पास आए हैं। तो लड़का वाला कहता आइए आइए बैठिए बैठिए, चाय पानी करिए, चाय पानी नाश्ता होता है। तो देखथिन न भाई साहब हमार बच्ची बहुत अच्छा है, सुशील है हमार बच्ची बहुत अच्छा, अपने के घर संभाल के रखते बच्ची लक्ष्मी है, पता लगा लेथिन न अपने के। ऐसे बात करता है, अपने के घर स्वर्ग बना के रखते हमारे बच्ची। हाँ हमारे बच्ची के सब हुनर छै, सब्जी बनाबे के छै, सब सब सब्जी बना लै छै, हमार बच्ची बहुत सुशील छै, अपने पता लगेथिन ने। ऐसे बात कर कर के बेटी को ब्याह कर देता है और उसके बाद जैसी लड़की जब शादी हो जाता है तब कहता कि हमको तुम पढ़ाओ, हमको पढ़ाओ, ससुर को कहता है, पति को कहता है कि तुम हमको पढ़ाओ, दरोगा बनाओ, आई ए एस का तैयारी कराओ, ये कराओ। अरे भाई उस समय बोले थे कि लक्ष्मी बन करके रहेगी, घर दुआर देखेगी अच्छा से सब कुछ, और वही जान के लड़का वाला शादी किया जी कि मेरी बहू मेरी पत्नी घर देखेगी, लक्ष्मी बन के रहेगी। उसके बाद ये ऐसा काम करते हैं, उसके बाद कहते हैं हमको हीरोनी बना दो, हम तो फैशन डिजाइनर थे ही। क्यों भाई, ये बात क्लियर कर किए थे। अब से कोई भी बेटा की शादी करिएगा तो लड़की वाले से स्टाम्प पेपर पर साइन करवा लीजिएगा, टोटल आदमी, नहीं तो आपका बेटा फंस जाएगा मुसीबत में। हालांकि उसका भी रास्ता है, उसका भी, सिर्फ बेटा अगर होशियार रहे उसके बाद उसका भी रास्ता है।
अच्छा, Pawan Singh कह रहे हैं कि छोटा छोटा पवन आएगा।
लिखाना क्या है?
Pawan Singh Pawan Singh का कहना है, सुन लीजिए पहले, Pawan Singh कह रहे हैं कि छोटा पवन आएगा, jyoti singh साथ में है ही नहीं, तो Pawan Singh का छोटा पवन कहाँ से आएगा?
अरे भाई तो छोटा पवन आएगा कैसे? हाँ समझ गए। अरे भाई पवन जी को पूछिएगा कि छोटा पवन आएगा तो क्या कहेंगे, नहीं आएगा। कोई लड़का ही चाहेगा जी कि मेरा बेटा नहीं हो, कोई लड़, लड़का का माता पिता चाहेगा कि मेरा पोता नहीं हो।
लेकिन jyoti singh तो साथ है ही नहीं, तो आएगा।
अरे तो वही ना रोक ले है जी। अरे बतबा आप नहीं समझे, इसको ब्लैकमेल कहिए।
मैं मैं समझ रहा हूँ। तो तीसरी शादी, तो तीसरी शादी के लिए तैयारी।
तैयारी, अरे भाई तो आप अभी तक आप बेटी को बसने नहीं दे रहे हैं जी। आप चाह रहे हैं कि मेरी, देखिए वो लोग क्या चाहता है लड़की वाला, वो लोग जानता है कि मेरी बेटी से नहीं इसका वंश बढ़ेगा, मेरी बेटी से तो मेरा वंश नहीं बढ़ेगा, मेरा वंश तो जब भी बढ़ेगा तो मेरा बेटा से बढ़ेगा, तो तुम्हारा वंश नहीं देंगे बढ़ने, इसलिए लड़का क्यों नहीं मेरे मुट्ठी में नाचा, मेरे मुट्ठी से चला। ये ब्लैकमेल लड़का को किया जा रहा है, लड़का को दोहन शोषण किया जा रहा है, हम कदापि होने नहीं देंगे। लड़का को एकदम मतलब कि इस टाइप से बेटा को लूट किया जा रहा है, इसको लूट कहिए कि बेटा आपका आज जैसे शादी होता है ना, ये सब करार करके करता है। जो बोले ना कि अच्छी मेरी बेटी है सुशील, देखती ना बहुत अच्छा, ये सब बोले ना कि अपने घर के स्वर्ग बना के रखे रखेगी मेरी बेटी, ये सब ऐसा जैसे सदिया होता है ना तो कहता है कि सबसे पहले माता पिता से अलग होबो, माता पिता से अलग होबो तब तुम्हारे साथ रहेंगे। तो लड़का कहता कैसे माता पिता से अलग होंगे बोलो, काहे से करती हो? तो ऐसे ऐसे बोलता, सोचता कि नहीं नहीं हम नहीं रहेंगे, हम नहीं रहेंगे। काहे भाई, वहाँ कुछ होबो नहीं किया तैयो अलग रहेंगे। अंतिम में लड़का को मजबूरन अलग होना पड़ता है, माता पिता को, मतलब एकदम लड़का को लूट हो रहा है। उस समय क्यों नहीं आप बोले कि हम अलग रहेंगे, शादी करेंगे आपके बेटा से और आपका बेटा को भी ले लेंगे और अपन बेटी को तो ले ही लेंगे। यहाँ जहाँ से हम कन्यादान किए हैं ना, वहाँ से बेटी को भी ले लेंगे और आपका बेटा को भी ले लेंगे। ये बात अगर बोलिएगा तो कोई अपना बेटा की शादी करेगा? कोई नहीं करेगा। कोई अपना किडनी जिगर का टुकड़ा नहीं दे सकता है।
एकदम एकदम किडनी किडनी का चोरी किया जा रहा है। आ किडनी का भी चोरी, आ किडनी को भी प्रताड़ना वहाँ मिल रहा है। मतलब लड़का भी ना खुश है और लड़का का माता पिता तो ना खुश है ये है। लिए लिए ओकर बेटा के लिए उसमें पवन जी नहीं हैं। पवन जी का साफ कहना है, पवन जी, तेज तेजस्वी यादव जी, तेज प्रताप जी कभी वैसे नहीं है। एक लखीसराय में जमुना बाबू थे, उनका भी बेटा वैसा नहीं थे, वो कभी माता पिता से अलग नहीं हुए। एगो लखीसराय में मथुरा बाबू के बेटा थे, वो भी अपने माता पिता से अलग नहीं हुए कि नहीं नहीं होंगे अलग। खाली हम लोग को क्या करना पड़ा, जरी पत्नी को पैर दाबना पड़ा। जैसे देखिए होशियारी करना पड़ेगा लड़का को। हाँ, जैसी आप देखिएगा कि अरे मेरी पत्नी को फुसला रहा है सास ससुर, टान रहा है, तो कन्यादान कर दी, ये तो मेरी पत्नी हो गई, आई टान रही है, मोह ज़्यादा लगाव रख रहा है सास ससुर, बेटी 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 की खैनी बेटी, कैसे बेटी, कैसे उठनी बेटी, ठीक ही न बेटी, अच्छा ही न बेटी, बेटी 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 बार बार कर रहा है और लगाव बढ़ रहा है बेटिया का अपन मैया ज़्यादा, तो रात में पैर दाब दीजिए, पैर दाब दीजिए कि देखो ऐसे ये बात नहीं है, तो तुमको टान रहा है, मेरा घर को उजाड़ देगा। हाँ सास ससुर ये तुम्हारा घर ही न हो गया, हाँ तुम स्वर्ग बना लो, हाँ पैर दाबते हैं, जरा तेल लगा देते हैं, तुम तुम ही न हो, ऐसा कर लेगा। मजाल है नहीं कि वो पत्नी जो है ना उसको खींच लेगा उसका माता पिता। बच्ची थोड़ी नादान रहती है, माता पिता के बात पर बहक जाती है, अपना घर को तोड़वा लेती है, नतीजा विवाद ज़्यादा गहरा जाता है। हम लोग क्या किए, वही किए, देखे कि खिंचाव ज़्यादा। हम लोग देखिए बीस साल में मेरी शादी हो गई, उस समय हमारा भगवान क्या हमको माथा में दे दिया बचपने से। जैसी माहौल को देखे नहीं तो खींच रहा है, हम खींचने नहीं देंगे, ये तो मेरा घर ही गड़बड़ा जाएगा। फिर मेरे माता पिता रोने लगे भीतर दिल से कि मेरा बेटा भी ससुराल के चंगुल में नाचने लगा, बहू भी चली गई, बेटा भी चला गया, तो मेरा खानदान का क्या होगा। ये हम होने नहीं दिए, उनका सारा चालाकी को ध्वस्त कर दिए और अपने गोड़ी को बचा कर के रखे। सिर्फ पत्नी को पैर दाबना पड़ेगा, थोड़ा तेल भी लगा दीजिए, जो करना होगा करिए, लेकिन पत्नी को जैसा ही खेपे उसकी माँ, खेपने मत दीजिए। एक लाइन जरूर बता दीजिए कि तुमको पांचों धूर जमीन नहीं देगा, जब भी देगा तो वो अपन बेटवे पुतहुआ के देगा, तो हम क्यों अपना घर उजाड़ें। एकदम बच्ची समझ जाएगी। या अगर कोई हमको कहेगा कि हम पच्चीस बीघा जमीन दे देंगे, आप आइए हमारे घर में बंधक बन के रहिए, ससुराल में रहिए, हम तो तैयार नहीं होंगे।
कोई भी पुत्र नहीं होगा।
कोई तैयार। पवन जी छोड़िए ना, पवन जी से ज़्यादा खतरनाक खतरनाक लड़का भी है, उनको क्यों दोषी ठहराया जा रहा है सिर्फ एक बात के लिए कि पीते खाते हैं। अरे उनका शौक है, ये लाइफ अपना लाइफ है, निजी लाइफ है, थोड़ा खाने पीने में शौकीन आदमी है, इसके सिवा पहनने में, खाने में, पीने में शौकीन है, इसके सिवा उनका कोई गलती नहीं है। सिर्फ एक ही गलती है कि उनको समय फुर्सत नहीं मिलता है, पत्नी को गोर हाथ नहीं दावा, समय नहीं मिला, समझा नहीं सका, यही उनका गलती है और कोई गलती नहीं है।
मतलब पत्नी का अगर गोड़ दबा देते, तेल लगा देते तो घर बस जाता है,
बच, एकदम बच जाता, एकदम उसकी माँ का नहीं चलता। उसकी माँ जो पिता षड्यंत्र रच कर करके जो पवन जी का टान, टानने का फेर में बेटी तो हमर है ही है, बुड़बक बेटी, आप दमदो कथी कर लेंगे, ये एकदम सब ध्वस्त हो जाता सिर्फ पवन जी। लेकिन पवन जी को फुर्सत नहीं मिलता था, ये ऐसा नहीं कर सके। उनको नौटंकी करने नहीं आता है पवन जी को, दिखावा नहीं कर पाते हैं, यही बात हुआ।
दिखावा नहीं कर।
हम तो नौटंकी सच, हम लोग सच्चाई कर लेंगे। अगर मेरा घर टूट रहा है उस पीरियड में हम अगर किसी हमको कहेगा कि आप तुम ये चीज़ खा लो, गलत चीज़ खा लो, पैखाना खा लो, पेशाब पी लो, तुम्हारा घर बच जाएगा, हम वो भी पीने के लिए तैयार हैं। ये पत्नी का पैर दाबना छोड़िए ना, मुख्य घर बचाइए, अपना खेत बचाइए, खलिहान बचाइए, लूट होने मत दीजिए, खानदान को बचाइए। ये खानदान को लूट किया जा रहा है, किसी का बेटा को लूट किया जा रहा है, अपने घर में अगरबत्ती पचास को दिया जला रहा है, उनके दिवाली में उनका दिया जलेगा नहीं जलेगा? उनका बेटा को भी खींच लिया, पुतोह को भी खींच लिया, कौन दिया जलाएगा, कौन दिवाली मनाएगा? ऐसा मत करिए, किन्हीं का बेटा बेटा है, आपकी बेटी कौन अपनी बहू को नहीं मानता है जी? उन्हीं से उनका वंश बढ़ेगा, खानदान बढ़ेगा, पोता होगा, कंधा पर दादा दादी खिलाने का शौक रहता है। आइए जानता है कि तोर खानदान में हमरे बेटिया से बढ़ता हो, हम बढ़ल नहीं दबो, हम बेटिया के फुस ले ले है है, हमारे अनुसार से नाचोगे तब तो ठीक है, नहीं नाचोगे तो हम बेटी को अपना घर बुला लेंगे। ये मामला है, ये बीमारी है।
देखिए, म्यूजिक डायरेक्टर जी को आप सुन रहे थे, नए लोगों के मौका तो देते हैं सिंगिंग के दौर में, लेकिन इस वक्त बड़ा खुलासा कर रहे हैं कि Pawan Singh और jyoti singh का जो रिश्ता है वो कहाँ से बिगड़ा। jyoti singh के बारे में ये साफ तौर पे खुलासा करते हुए बता रहे हैं कि उनके माता-पिता जो हैं वो jyoti singh का घर बसने नहीं दे रहे हैं और Pawan Singh को घर जमाई के रूप में रखना चाहते हैं। तो ऐसे तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news24 के साथ। दीजिएगा इजाज़त, धन्यवाद।